महारे राजिस्थान रा, दूर दराजरा गाउं, गंगापुरा, मोडिया मंसर और गोयलरी के बीच बसा है खरी चारणान राजकिय बालिका माध्मिक विद्याले, जहां लगबग साड़े चार सो बेटियां पढ़ानावे हैं। लेकिन फिलाहाल इस स्कूल में एक दिवार यहां तूटी है और एक वहां। इस स्कूल रीव फर्शी कुछ उदास, कुछ उखडी-उखडी है। बातरूम साफ न होने के करण बेटियां इनमें जाने से कत्रावे हैं। ब्लैक बोल तूटे और दिवारे बुजी-बुजी हैं। यहारी मेज और कुरसियां मानों लुकका छिप्पी खेल रही हैं। वे दिखाई ही न देवे हैं। लंबे समय तक जमीन पर बैठ कर पढ़ने से बेटियारी कमर में दर्द रह वे हैं। इन परेशानियों से हमारी बेटियों राहोसला तूटे हैं। इसी होसले को मजबूत बना रहे हैं एनुबेल और महिंद्रा सस्तेन। जिनोंने कुछी दिनन में पूरे स्कूल रो काया कल्प कर दियो है। बेटियन के स्कूल में अब मानू रंगोरी बहार है। दिवारें, दर्वाजें और खिरकियां अब खिल उठे हैं। और फर्ष भी अब समतल है गयो है। इनके आने के बाद स्कूल में आई हैं कई सारी सुपरिस्टार जैसे अवनी चतुरवेदी जी, साइना नहवाल जी, गीता गुपिनाद जी, फागुनी नायर जी और कल्पना चावला जी। इतना ही नहीं, एक परी ने भी स्कूल को अपनो घर बना लियो हैं और अब रोज हमारी बेटियों को अपने सपने साकार करवारी प्रिर्णा देवे हैं। इनके साथ इसकूल की दिवारों पर आई समझदार गुडिया और सियानी बिंदू, जिसने हमारी बेटियों को सिखाया अच्छे और बुरेश पर्ष रो अंतर, और पानी रो सही इस्तिमाल। अब बिटियरी क्लासरूम चमचमावे हैं। एनोबेल के साथ आया यलो ग्रीन बैक डेस्क, एक अनूठा इनोवेशन जो मेज बन जाता है और बेटियों रो बैट कर लिखने में सहयता करे हैं। स्कूल रो बदलियों स्वरूप, टीचर्स और हम गाववासियों को भी बहुत उत्साहित करे हैं। सुनियों है एनोबेल हमारे गाववववोस में और पूरे देश में कई सरकारी स्कूलों में ऐसे कई सुधार करन वाला है। ताकि हमें अपने देश की अगली अवनी, कलपना, साइना, गीता या फिर फागुनी मिल सके। झाल